हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं लेकर आया हूँ आपके लिए एक बेस्ट क्वालिटी का tripod. यहाँ पर मैं इसे Unboxing करके इसके सारे फंक्शन को दिखाऊंगा। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि समय समय पर आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आइए अब हम लोग Unboxing करते हैं हमारे इस नए tripod को। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे आज ही हमने अमेज़न से परचेज किया है। अमेज़न द्वारा इस प्रकार के कवर में इसे सेंड किया गया है। आइए अब कवर को हटाते हैं और Unboxing करते हैं हमारे इस नए tripod को और देखते हैं इसके साथ क्या-क्या दिया गया है। इस प्रकार के नए डिब्बे में ये पैक है हमारा नया tripod. यहाँ आप देख सकते हैं इसके स्पेसिफिकेशन दिया गया है। आप यहाँ पर इसके स्पेसिफिकेशन को देख सकते हैं। यहाँ पर दिया गया है फर्स्ट नंबर में क्विक रिलीज प्लेट, नेक्स्ट है वेल्थ जो है 680 के। यहाँ पर लोड कैपेसिटी दिया गया है जो है 3 के जी। साथ ही यहाँ पर नीचे में दिया गया है क्लोजिंग हाइट, मतलब मिनिमम इसका हाइट जो रहेगा 530 mm रहेगा। वर्किंग हाइट की बात करें तो मिनिमम रहेगा 500 mm। अगर मैक्सिमम हाइट की बात करें तो इसका मैक्सिमम हाइट यहाँ पर रहेगा 1390 mm। और सबसे लास्ट में 3 सेक्शन एल्युमिनियम लेग्स भी यहाँ पर दिया गया है। आप यहाँ पर इसके डब्बे को देख सकते हैं, ये डब्बे कितने अच्छे तरीके से पैक किए गए हैं। आइए देखते हैं यहाँ पर क्या-क्या है। ये देखिए, ये हमारा नया tripod है। आप यहाँ पर देख सकते हैं tripod जो है एक बैग में पैक है। साथ ही में यहाँ पर हमें एक स्मार्टफोन माउंट करने के लिए एक प्लेट दिया गया है। यह बैग तो बहुत ज़्यादा अच्छा क्वालिटी का नहीं है, फिर भी प्राइस के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। यह हमारा नया tripod है, देख सकते हैं। ये जो है इसका मेटल जो है एल्युमिनियम का दिया गया है, जो दिखने में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। आप इसके क्वालिटी को देख सकते हैं, ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी की एल्युमिनियम की tripod है। यहाँ पर कैमरा लॉक करने या एंगल मूवमेंट के लिए एक हैंडल दिया गया है। साथ ही में यहाँ पर tripod को कैरी करने के लिए एक हैंडल दिया गया है, आप इसे आसानी से कैरी कर सकते हैं। इसके अलावा इसके साथ ही tripod के साथ ही यहाँ पर आपको स्मार्टफोन या कैमरा फ़ोन लगाने के लिए एक प्लेट दिया गया है। आप ज़रूरत पड़ने पर इसे निकाल सकते हैं और ज़रूरत पड़ने पर लगा भी सकते हैं। यह कंपनी के द्वारा tripod के साथ फ्री में दिया गया है।
आप इसे इस प्रकार से कस सकते हैं और इसे निकाल भी सकते हैं। इसके अलावा आप इसे डीएसएलआर के साथ भी यूज कर सकते हैं। ध्यान रखना है, उस कैमरे को यूज करना है जिसका वज़न तीन केजी से ज़्यादा ना हो। आमतौर पर डीएसएलआर का वज़न हाफ केजी होता है या एक केजी के आसपास होता है, तो यह tripod आपके लिए काफ़ी बेहतर साबित हो सकता है। आइए अब देखते हैं इसकी हाइट मैक्सिमम कितनी जाती है। इसके हाइट को मैक्सिमम करने के लिए आप इसके लेग को खोल सकते हैं। यहाँ पर लॉक दिया है। सबसे पहले हर एक लॉक को हमें खोलना होगा। अब इसका सारा लेग खुल चुका है। अब सही से इसे एडजस्ट करने के लिए सारा लेग को लॉक करना पड़ेगा। यहाँ पर सबसे ऊपर में एक्सिस पर एक लॉकिंग नॉब दिया गया है, जिससे आप इसके हाइट को थोड़ा और बढ़ा सकते हैं घुमाकर और कैमरे को एडजस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर इसकी मैक्सिमम हाइट हो गई है। अब इसे कस देते हैं ताकि ये नीचे ना जाए और हाइट कम ना हो। अब हम यहाँ पर क्विक रिलीजिंग पैनल के साथ स्मार्टफोन माउंट को लगा देंगे।
यहाँ पर दिए गए इस छोटे से हैंडल से
आप इसके चारों तरफ 360 डिग्री तक घुमा सकते हैं।
साथ ही कैमरे को एडजस्ट करके इसे आसानी से टाइट कस दिया जाता है ताकि कैमरा हिले डुले नहीं। अब मैं mobile को माउंट करके बताऊंगा कैसे आप इसे एडजस्ट करके वीडियो को बना सकते हैं। अब मैं यहाँ पर एक mobile को माउंट कर दिया हूँ। अब इससे वीडियो को बनाकर देखते हैं कैसे ये काम करता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं mobile बिना हिले डुले अपने चारों तरफ घूम रहा है आसानी से।
अगर मैं बात करूं इसकी प्राइस की, तो इसकी प्राइस जो है मार्केट में आपको 700 से 800 रुपये के बीच पड़ेगा। अगर बात करें इस tripod की कीमत की, तो हमने इसके लिए सेवन फोर्टी नाइन रुपीज़ अमेज़न को पे किया है। आप यहाँ देख सकते हैं इसके प्राइस को। इस वीडियो से संबंधित आपको कोई भी क्यूरी हो तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हमारे सभी वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि समय समय पे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।